Morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And आज की जो वीडियो है वो है कि जो फोर्थ क्लास के जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं जिन्हें फोर्थ DV के लिए बुलाया गया है, तो जो पाँच नंबर की वेटेज थी, काफ़ी सारे अलग अलग कैटेगरीज में पंद्रह पॉइंट हैं कुल मिलाकर, पाँच पाँच अलग अलग तीन कैटेगरीज में हैं। तो कुछ बच्चे हैं उनको काफ़ी Clarificatiom की ज़रूरत थी कि हमारे casual labour हैं अगर हमारे घर में तो हमें पॉइंट्स पॉइंट मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, कोई आशा वर्कर है तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, हमारे घर में अगर कोई तब एम्प्लॉय नहीं था फॉर्म भरने के टाइम और अब एम्प्लॉय हो गया है उसके हमें मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो इस तरह से बाकी का, काफ़ी Clarification थी कि हमारा फैमिली मेम्बर जो है, किसी का कोई भाई या बहन है वो सेपरेटली रह रहा है तो उसको क्या एम्प्लॉय माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। तो इसको लेकर GAD ने जो है वो, क्योंकि ग्रीवियंस सेल पर काफ़ी बच्चों ने सवाल पूछे हैं, तो GAD ने जो है अपनी तरफ से आज बिल्कुल Clarification दी है और आपके हर एक सवाल का जवाब इसमें दिया गया है। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या जवाब जो है वो दिया गया है। देखिए, सबसे पहला सवाल जो था वो है कि, देखिए पहला सवाल है कि whether a girl candidate with one parent expired can claim the extra weightage under the category of orphan girl. तो पहला सवाल ये था कि एक मान लीजिए एक लोगों का सवाल था कि एक लड़की है अगर अकेली, तो उसका अगर एक parent जो है दोनों में से किसी एक parent की डेथ हो गई है तो क्या वो orphan कैटेगरी में जो है वो पाँच एक्स्ट्रा मार्क्स जो है वो क्लेम कर सकती है या नहीं। तो इसका जवाब जो है वो आया है कि बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर दोनों पेरेंट्स जो हैं उसकी लड़की के अगर वो इस वक्त नहीं ज़िंदा हैं और वो अनमैरिड है, सबसे पहले तो अनमैरिड होनी चाहिए और अनमैरिड है और उसके दोनों पेरेंट्स जो हैं अगर उनकी डेथ जो है इस वक्त हो चुकी है तो वही जो है वो सिर्फ इस वक्त क्लेम कर सकती है ये पाँच पॉइंट्स। ठीक है, दूसरा सवाल बच्चों का ये था कि whether a candidate having a casual labour की वाला, ये वाला बड़ा अच्छा काफ़ी सारे बंदों का सवाल था कि casual labour है अगर हमारे casual labour हैं या डेली वेजर हैं या आशा वर्कर हैं या आंगनवाड़ी वर्कर हैं, कोई भी ऐसी कैटेगरी जहाँ पर परमानेंसी का नेचर नहीं था, तो क्या इनको अनएम्प्लॉयड माना जाएगा। तो खुशी की खबर है इन बच्चों के लिए ये कि बिल्कुल इन्होंने कहा है कि क्योंकि ये सब परमानेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉय में नहीं आते तो इनके जो हैं इनको आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय मानकर अपने पाँच पॉइंट जो हैं वो आप यहाँ से क्लेम कर सकते हो। ठीक है, तो ये बड़ी अच्छी बात है इन बच्चों के लिए, काफ़ी बच्चों का ये सवाल था। उसके बाद ये है कि नेक्स्ट क्वेश्चन था कि whether a candidate who has brother assistant government service and is living separately, कि किसी का भाई या बहन है वो गवर्नमेंट सर्विस में तो है लेकिन वो उस घर में उनके साथ नहीं रह रहा है, कहीं और रह रहा है, या किसी की बहन है वो सर्विस में है लेकिन वो शादीशुदा है, वो कहीं और रह रही है, तो उसके बेनिफिट तो उसको नहीं मिल रहे। तो इसका जो है जवाब यही दिया गया है कि फैमिली मेम्बर हैं आपके, बहन हैं भाई हैं, एटलीस्ट आपकी फैमिली है, अब आपके साथ रह रहे हैं या नहीं रह रहे हैं, इसमें जो है jkssb या GAD जो है वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि आपके वो फैमिली मेम्बर हैं। तो अगर वो फैमिली मेम्बर में से कोई भी जो है एम्प्लॉयड है, चाहे वो साथ रह रहा है या नहीं रह रहा है, उसको एम्प्लॉय माना जाएगा, यानी उनको जो है पाँच नंबर जो है वो क्लेम नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि can a candidate who had no family, no member of his family in government service at the time of applying the form, ठीक है। तो ये सवाल ये था कि मान लीजिए कि फॉर्म भरने के टाइम किसी का कोई भी घर से गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं था और इस बीच में जो है कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय लग गया है, मान लीजिए जेके बैंक में किसी की सिलेक्शन हुई है, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में जिसकी सिलेक्शन हुई है, तो इसका जवाब jkssb ने ये दिया है कि कट ऑफ डेट जो है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट है। तो जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो आखिरी डेट है, अगर तब तक किसी की फैमिली में कोई मेंबर एम्प्लॉय नहीं हुआ है तो उसको जो है वो पाँच पॉइंट मिल सकते हैं। अगर इससे पहले यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लास्ट डेट से पहले अगर किसी के घर कोई एम्प्लॉय लग चुका है तो वो क्लेम नहीं कर सकेगा ये मार्क्स। यानी जेके बैंक की जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है अब वो बच्चे जो हैं वो ये पाँच मार्क्स क्लेम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और आखिरी जो है सवाल वो था कि पीरियड ऑफ वैलिडिटी के Certificates की वैलिडिटी पर भी काफ़ी बच्चों का सवाल था कि कब वैलिडिटी इसकी है, कितनी वैलिडिटी है। तो क्योंकि सर्टिफिकेट पर कोई वैलिडिटी लिखी नहीं गई है तो jkssb ने कहा है कि इसकी जो है वैलिडिटी उतनी रहेगी जब तक ये सिलेक्शन प्रोसेस चल रही है jkssb की, जब तक फाइनल सिलेक्शन होकर बच्चों को ज्वाइन नहीं करवा दिया जाता तब तक इसकी वैलिडिटी जो है वो मानी जाएगी। तो ये सारे सवालों के जवाब जो हैं GAD ने, सॉरी GAD ने दिए हैं ये सवालों के जवाब, क्योंकि ये डोमेन उनका है रूल्स बनाने का, तो उनकी तरफ से जो है वो आ चुका है नोटिफिकेशन। आई होप जो है अब जो बच्चे हैं जिनको भी ये इश्यूज़ थे उनके इश्यूज़ जो हैं वो आज क्लियर हो जाएंगे। तो thanks for watching this video, thank you, have a nice day.